जाकर भागो, थूको और भागो, थूको और भागो, बदनाम का। आपने मुझे अनुसुचित जातियां, अनुसुचित जन जातियां, अत्या चार निवारन संसोधन बिल्यैक 2018 चर्चा में भाग लेने का मौका दिया। बहुत बहुत धन्यवाद सरकार द्वारा यह बिल लाया गया है यह अती महतपुर्ण है क्योंकि पूरे देश में विपच्च के द्वारा आफवाप फैला करके देश भर में गुमराह किया जा रहा है कि नरेंदर मोदी जी दलित विरोधी हैं आरच्छन विरोधी हैं इसलि माने खरगे साहब आप नेता रहे हैं पाच-पंच साल आपने सासन किया है और पांच साल भी अभी मोदी जी का नहीं हुआ है इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि मोदी जी पांच साल में अभी हुआ भी नहीं है तो उन्होंने गरीबों के लिए उजाला योजना लाया उसमें दलित का बेटा का काम हो रहा है दलित की बेटी का काम हो रहा है ओवी सी के लोगों का काम हो रहा है आपने क्या किया जन्दा नहीं हो जना उन्होंने लाया उन्होंने गरीब के घर में जो खाता नहीं देखा था जो बैंक नहीं देखा था वो ऐसे लोगों को उन्होंने आँ पूरा दुनिया को पता हो गया किस्ता मेधानिक दर्जा दे करके OBC लोगों को पिछड़ी लोगों को आज आरच्छन में जो बैवधान किया जा रहा था और बार आपके दौरा जो अफ़बाब पहलाया जा रहा था उसको आज सफाया कर दिया गया कि नरेंदर मौदी जी अरच्छन विरोधी नहीं बलकि पिछों और डलितों के हिद के लिए इन्होंने काम किया है एक नहीं अने को काम किया उन्होंने आज जो बेल भी लाए डलित के लिए इस बेल से भी साबित हो गया आज पूरा देस उनको देख रहा है कि नरेंद्र मोधी जी दलित विरोधी है या नहीं है आप जो आफवा कर रहे हैं देश भरक में अंदोलन करवाना चाह रहे हैं आपके दोरा यह कार जो किया जा रहा है उससे आज देश आपको माफ नहीं करने जा रही है मैं तो यह नहीं किसानों के हिद की बात आया तो उन्होंने MSP भी बढ़ाने का काम किया और उनका प्रयास है किस देश के किसानों की आमदनी दूगना 2022 तक होना चाहिए उसके लिए भी उन्होंने प्रयास किया उतना ही नहीं डॉक्टर भी मिराब अम्बेंटकर जिन्होंने संबीधान की रचैता थे और हम लोग को जो जगह दिये यहां तक आने का उनका अपने परतिमा तक नहीं लगाया नरेंदर मोदी जी ने उनकी परतिमा लगाकर देश और दुनिया को बता दिया कि दलित प्रेमिन नरेंदर मोदी जी है कि यह आप हैं यह आपको पता चलना चाहिए मानिये उपाधच्मा हो देखास करके एसी एस्टी कानून में मूल प्रभाम पुनह बहल जो हुआ है यह स्वागत योग कदम है इस कानून में परिवर्तन के बिरोध में पूरा देश अंदोलित हो चुका था उस समय जो अंदोलन कारी जेल में बंद थे उनको उन पर केस जो उठाया जाए और करीब उस अंदोलन में बारह लोगों की जा चुकी है मैं सरकार से मांग करता हूँ उन अंदोलन कारी जेल से रिहा किया जाए और उनदोलन कारी पर मुकादमा समात किया जाए यही बात करकर मैं अपनी बात को समात करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद है सरी प्रोफेसर वेरेंदरा काशाप फाइव मिनिट्स प्लीज